आज का वीडियो दोस्तो इस 220 हैमर को रिपेर करना है जिसमें की हैमर और ड्रिल दो मूड होते हैं तो सबसे पहले हम इसे हैमर मूड में चला कर देखते हैं तो यह काफी अच्छा बर्क कर रहा है अब हम इसके ड्रिल मूर को test करते हैं तो यह भी काफी अच्छा work कर रहा है तो इसमें problem क्या है दोस्तों इसमें problem यह है कि इसमें जब हम इसके बर्मे को set करते हैं तो इसके mouth में से यह बर्मा बाहर निकलाता है तो इस प्रावलम को solve करने के लिए दोस्तो हम सबसे पहले इसके माउथ में लगे हुए इस रवर के अपको बाहर निकालते हैं इसके बाद इसमें लगा यह स्टापर होता है जिसे की हम एक स्कूर्ड्राइवर की सहता से इस परकार बाहर निकाल लेते हैं बड़ी ही आसानी से यह इस्टापर बाहर निकाल आता है दोस्तो इसके बाद यह प्लास्टिक के भी बाहर निकाल आता है और इसमें यह लोहे की गोली रहती है इस गोली को हम इस परकार बाहर निकाल लेते हैं और इसके बाद यह है लोहे की पत्ती को बहार नकालते हैं इसके बाद यह है श्प्रिंग रहती है जिसे की हम बहार नकाल लेते हैं इस प्लास्टिक कैप में भी एक लोहे का बासर रहता है दोस्तों जो कि उस लोहे की गोली को प्रेस करने का कार करता है, तो अब हम इस सभी पार्ट्स को चेंज करेंगे दोस्तों, तो यह देखिए दोस्तों, यह नया 220 हेमर का माउथ है, यह प्लास्टिक का केप है, यह श्प्रिंग है, इसमें यह इस्टापर दिया हुआ है, और यह लोहे की पत्ती है, और यह लोहे का बासर है, यह रवर केप है, और इसके साथ यह लोहे की गोली भी साथ में आता है, तो देखिए दूस्तो सबसे पहले हम इस छेत को अपनी तरब करते हैं इसके बाद हम यह श्प्रिंग इसके उपर से उल्टा लगाते हैं जैसा वीडियो में दखाया जाता है और इसके बाद हम इस लोहे की पत्ती को रखते हैं इस प्रकार पत्ती को रखने के बाद अब हम इसमें लोहे की गोली को लगाते हैं दोस्तों यह देखिए इस प्रकार इसके उपर अब हम इस लोहे के बासर को रखते हैं इस प्रकार लोहे के बासर को रखने के बाद अब हम इसमें इस प्लास्टिक क्यप को इसके उपर रखते हैं प्लास्टिक क्यप रखने के बाद दोस्तों अब हम इसको इस प्रकार प्रेस करते हैं प्रेस करने के बाद अब हम इस इस टापर को इस प्रकार एक स्क्रूडराईवर की साहता से उसकी जगह पर सेट कर लेते हैं इस टापर को अच्छी तरह सेट करने के बाद अब हम इसके माउथ पर यह रवर क्यप को भी लगा देते हैं अब हम दोस्तो इस बर्मे को इस माउथ में लगाते हैं और खीच कर देखते हैं कि यह बाहर निकल रहा है कि नहीं तो अब हम इसे इस प्रकार हिला कर भी देख लेते हैं तो देखिए दोस्तो इतना हिलाने के बाद भी यह बाहर नहीं निकल रहा है तो हमारी प्रॉब्लम सॉल हो जाती है दोस्तो अब हम इसे AC में लगा कर टेस्ट करते हैं तो देखिए दोस्तो हमारा हैमर अच्छी तरह से बर्क करने लगा है इस प्रकार हम 220 हैमर का माउथ चेंज कर सकते हैं वीडियो इतना ही था देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद